हेलो दोस्तों, मैं हूं अनुपम, स्वागत करती हूं आपका अपने चैनल पे। दोस्तों आज जैसा आप देख रहे हैं मैं दाल मोठ बनाने वाली हूं, जैसे हलवाई मार्केट में मिलती है, जैसे हलवाई लोग बनाते हैं। उसके लिए हमें ले लेनी है मसूर। मसूर हमें लेनी है जो आप इज़िली मिल जाती है, वहाँ पे आप जाएंगे तो इसे मलका मसूर बोलेंगे तो ये मिल जाएगी। ये क्वांटिटी में मेरी 500 ग्राम है। इसे हमने 2-3 पानी से अच्छे से धुल लिया है और एक चम्मच हमने डाला है इसमें बेकिंग सोडा, जो खाने वाला सोडा है वो हमने डाल दिया है। इसे हम 48 आवर्स तक इसे भिगो के रखेंगे। इसे 24 घंटे के लिए भिगो के रखा, पानी चेंज कर दिया। उसके बाद फिर हम 24 घंटे के लिए फिर से भिगो के रख देंगे, जिससे कि इसका एक एक दाना जो है वो अच्छे से फूल जाए। ये मेरे 48 आवर्स हो चुके हैं। अब हम ये जो मसूर है देखिए एक एक दाना हमारा फूल चुका है, कोई भी ऐसा नहीं है जो ना हो। और इसे हम एक कॉटन के कपड़े पे अच्छे से इसे फैला देंगे। धूप में बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, बस छाया में ही, पंखे की हवा में इसे डाल देंगे, जिससे एक्स्ट्रा जो पानी है वो निकल जाए। जैसे जो हम कढ़ाई में डालें तो छन से ना हो कि हम जल जाएं। और इस तरीके से हम कढ़ाई में रखेंगे ऑयल और सरसों के तेल में ही हमें बनाना है। एक बड़ा सा देखिए हमने रख दिया है छन्ना, उसी में हम ये दाने डालेंगे, जिससे कि हमें, क्योंकि हम तेल में ऐसे ही डाल देंगे तो ये दाने हमें ढूंढने पड़ेंगे। तो हमने छन्ने में डाला और अच्छे से इसको रख के पकने दिया। बस 2 मिनट में ये दाने पक जाएंगे। और हमें ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके ही हमें इसे भूनना है। सेम हलवाई वाली ही आपकी ये दाल मोठ बनके तैयार होगी। देखिए दाना अच्छे से पक चुका है। अब हम आगे दूसरा डालेंगे। देखिए थोड़ा-थोड़ा करके ही हमें डालना है, ज़्यादा हम डाल देंगे तो ये दाने पकेंगे नहीं और हमारे छन्ने से बाहर निकल जाएंगे। और दाना हम तब पहचान पाएंगे जैसे हमारा मसूर का दाना है वो जो फट जाता है बीच से, तो आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि ये हमारा दाना जो है पक चुका है। ये हम निकाल लेंगे। अभी हम आपको दिखाएंगे कि हाँ दाना पका है या नहीं। ये देखिए दाना इस तरीके से पक जाएगा और ये इस तरीके से ये मसलने से बिल्कुल अच्छे से देखिए फूट जा रहा है, हैं? तो ये सारा अब हम सारे मसूर हमने फ्राई कर ली है और अब हम डालेंगे। इसमें हमने लिया है 500 ग्राम हमने मसूर ली थी, उसको अच्छे से हमने भिगोया, उसके बाद छान के उसको हमने पका लिया। और ये हम 500 ग्राम में हमने ढाई सौ ग्राम लिया है ये मूंगफली के दाने, इन्हें भी हम फ्राई कर लेंगे। और ये दो चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला, लौंग, काली मिर्च, ये सब चीज़ें हैं, ये हम इसमें ऐड करेंगे। और नमक थो एक चम्मच डालेंगे हम काला नमक और थोड़ा सा वाइट नमक। इसका और टेस्ट के अकॉर्डिंग ही आप ऐड कीजिए, जैसा आप पसंद करते हो। और ये एक चम्मच जीरा पाउडर, ये थोड़ा सा हमने लिया है धनिया पाउडर। धनिया पाउडर में ज़्यादा नहीं लेना है। और एक चम्मच हमने लिया है चिली फ्लेक्स और एक डेढ़ चम्मच के करीब लेंगे हम अमचूर पाउडर और आधा चम्मच लेंगे हम हींग। दाल मोठ हो या सेव हो, कुछ भी उसमें हम अगर हींग का अच्छे से मिलाते हैं तो टेस्ट भी बहुत मस्त आता है और स्वाद भी, स्वाद और टेस्ट बहुत ही मस्त आता है। एकदम मार्केट के स्टाइल का हमें बनाना है तो हमें हींग का इस्तेमाल ज़्यादा करना होगा, अच्छी लगती है। और एक बार आप बना लेंगे तो एक महीने भर तक आप आराम से खाएंगे, पंद्रह दिन बीस दिन तक तो हमें बोलना ही नहीं पड़ेगा। और ये हमने ले लिया है ये बूंदी, इन्हें हरी बूंदी बोलते हैं, छोटी-छोटी बूंदी होती हैं। जैसे कि आपने दाल मोठ में देखा होगा अक्सर ये दाने पड़े होते हैं। और ये हैं सेव, बहुत महीन सेव होते हैं ये, और ये बहुत इजीली मिल जाते हैं <coughs> मार्केट में। जब आप लेंगे तो आ, बहुत आसानी से मिल जाते हैं हलवाई की शॉप पे। ये हमने आलू की कचरी काट के रखी थी। इसको हम हल्के हल्के हाथों से मिक्स कर देंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुकी है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा। और होली स्पेशल ये मेरी वीडियो है, तो होली पे नाश्ते में आप इसे बनाइए और अपने फ्रेंड्स को खिलाइए और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे अपनी नई यूज़फुल वीडियो के साथ। Bye, take care, thanks for watching, love you all.